तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? सऊदी वीज़ा एप्लीकेशन जब हम वीएफएस के थ्रू प्रोसेस करवाते हैं तो अभी भी ऐसे बहुत सारे इश्यूज हैं, क्वेश्चंस हैं जिनका आंसर्स हमें नहीं पता। उसी तरह के कुछ तीन क्वेश्चंस हैं जिनका मैं आंसर आज के इस वीडियो में शेयर करूंगा। आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो ये सवाल के आंसर्स, क्वेश्चंस के आंसर्स ढूंढ रहे होंगे। पहला सवाल आप लोगों का ये होगा कि जो वीज़ा इशू होता है, ए फोर सीट वीज़ा जब जनरेट होता है तो उसमें स्पॉन्सर के जगह एप्लीकेंट का नाम ही लिखा हुआ रहता है। हालांकि सही में ये होना चाहिए कि जो स्पॉन्सर है उसका नाम लिखा होना चाहिए, लेकिन जो मेजर हैं, एडल्ट हैं, उनका नाम लिखा रहता है उसमें। तो ये क्या एक गलती है या फिर ये एक कॉमन सा इशू है? मैंने ऐसे बहुत सारे वीज़ा को एनालाइज करा है जिनका वीज़ा इशू हुआ था, उन सारे वीज़ा में ये एक कॉमन सा पैटर्न देखा है मैंने कि जो स्पॉन्सर के जगह में जो एप्लीकेंट का नाम लिखा हुआ है। अब ये बहुत सारे लोगों के साथ है, बहुत सारे जो एप्लीकेशंस में मैंने देखे हैं, बहुत सारे वीज़ास में देखे हैं। तो इसको हम इस तरह से कंक्लूड कर सकते हैं कि ये कोई मिस्टेक नहीं है, ये कॉमन सा इशू है। बेशक ये मिस्टेक लगता होगा लेकिन ये कॉमन सा इशू है। और इस चीज़ को इस हिसाब से भी आप समझ लीजिए कि ऐसे कुछ एप्लीकेंट हैं जो सऊदी भी आ चुके हैं तो उस वीज़ा में कोई इशू नहीं है। तभी भी आपको लगता है तो एक बार वीएफएस को ईमेल करके या वीएफएस में जाके आप क्लैरिफाई कर लीजिएगा। ओके, दूसरा कंसर्न है Passport delivery को लेके। जब हम वीएफएस में अपना एप्लीकेशन सबमिट करते हैं तो वीज़ा इशू होने के बाद में हमारे पास दो ऑप्शंस रहते हैं Passport कलेक्ट करने के लिए। एक होता है कि आप फिजिकली जाइए, तीन ऑप्शंस मान लीजिए। पहला होता है कि आप खुद ही जाइए और अपना Passport लेके आ जाइए। दूसरा ऑप्शन ये होता है कि आप अपने बिहाफ पे किसी और को ऑथराइजेशन लेटर दे दीजिए, वो आपके बिहाफ पे जाएगा और आपका Passport कलेक्ट कर लीजिएगा, कर लेंगे वो। अगर दूसरा ऑप्शन चूज़ कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा, उनको बोलिए अपना आधार कार्ड और जो ओरिजिनल रिसिप्ट आपको दिया था सबमिशन के दौरान वो ले जाए। ओके, और तीसरा ऑप्शन आपके पास रहता है कि आप अपना Passport को कोरियर से अपने एड्रेस में मंगवा सकते हैं। ओके, उसका कोई एडिशनल फीस रहता है तो वो देके आप मंगवा सकते हैं। यहाँ पे चैलेंज है तीसरा ऑप्शन में, कोरियर वाले ऑप्शन में। कोरियर वाले ऑप्शन में आपको ये पता नहीं लगता है कि आपका Passport डिस्पैच हुआ या नहीं हुआ। ओके, अगर डिस्पैच हो गया तो क्या उसका ट्रैकिंग नंबर क्या है, कौन सा कोरियर सर्विसेज से उसे भेजा गया है, ये आपको पता नहीं चलता है। हालांकि जो वीएफएस के कस्टमर केयर सर्विस हैं ट्विटर में ये बोलते हैं कि भाई आपको एक ईमेल आएगा जिसमें ट्रैकिंग नंबर होगा, आपको एक मैसेज आएगा जिसमें ट्रैकिंग नंबर होगा, लेकिन ये गलत है, शायद वो अपडेटेड नहीं है, क्योंकि मैंने ऐसे एप्लीकेंट्स के देखे हैं जो जिनका कुछ ऐसा ट्रैकिंग नंबर आता नहीं है। तो ये ऑप्शन आप चूज़ करने से पहले थोड़ा सा सोचिए, क्योंकि दिल्ली में ये कम प्रॉब्लम पाया गया है, लेकिन बैंगलोर में जो एप्लीकेंट सबमिट किए गए थे या फिर मुंबई में जिनको मैं जानता हूँ, उन लोगों को बहुत डिफ़िकल्टीज हुआ है। अगर आपको ऐसा डिफ़िकल्टीज आ रहा है, बहुत दिन हो गया आपको Passport नहीं मिला, तो आप जाइए और कलेक्ट कीजिए वहाँ पे, बेशक आपने कोरियर सर्विस क्यों ना परचेज करा हो। ओके, कई लोग ये भी बोलते हैं कि भाई ये ब्लू डर्ट के थ्रू भेजते हैं, तो आप ब्लू डर्ट में अपना ई नंबर जो मूफा नंबर होता है वो रखिए और ट्रैक कीजिए, लेकिन उसमें आपको जो ट्रैकिंग स्टेटस दिखाता है वो वीएफएस से कंसुलेट का और कंसुलेट से वीएफएस का, इतना ही ट्रैकिंग स्टेटस दिखाता है। ट्राई करके देखिएगा अगर दिखा रहा है तो। मैंने कुछ चेक करा था, दो तीन का तो नहीं दिखाया, एक का दिखाया है तो वो मुंबई से मुंबई ही दिखा रहा था। इसका कंक्लूजन बस यही है कि कोरियर सर्विस आप तभी ले जब आपके पास कोई रास्ता नहीं है, ओके, नहीं तो खुद जाके लेना ही बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो ये दूसरा एक चैलेंज था, एक दूसरा सवाल था कॉमन सा। अब तीसरा सवाल फैमिली रेसिडेंट वीज़ा वालों के लिए है। ये भी वीएफएस वालों ने या फिर एप्लीकेंट्स ने या किसने इस तरह का कॉम्प्लिकेटेड अफवाह फैलाया है या फिर क्या है मुझे पता नहीं, लेकिन मैं आपको दोनों बात बताता हूँ। जो फैमिली रेसिडेंट वीज़ा होते हैं, जो यहाँ पे आएंगे, जिनका इकामा बनेगा, जो येलो स्लिप वाला होता है या फिर जिनका अफसर से 2000 रियाल पे करके जो फैमिली रेसिडेंट वीज़ा इशू होता है, उनको मेडिकल करवाना पड़ता है गामका में अपॉइंटमेंट लेके। ओके, अब इसमें दो तरह के कंफ्यूजन्स क्रिएट किए जा रहे हैं। कई लोग ये बोल रहे हैं कि भाई आपको ओरिजिनल Medical report लेके जाना है वीएफएस में, तभी आपका वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट होगा। ओके, इस चीज़ को समझने के लिए मैं आपको उदाहरण देता हूँ एक। वीएफएस में जब आप जाएंगे तो वो बोल रहे हैं कि आपको ओरिजिनल Medical report लेके जाना है, लेकिन आपको ओरिजिनल Medical report तभी मिलेगा जब आप मूफा नंबर देंगे। मूफा नंबर मतलब ई नंबर से जो नाइन डिजिट का नंबर होता है, अल्फा न्यूमेरिक नंबर, वो, और वो मूफा नंबर आपको तभी मिलेगा जब आप वीएफएस में वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट करेंगे। तो ये कहीं से भी मुझे लॉजिकल नहीं लगता है। इसका जो प्रैक्टिसेस जो मैंने ऑब्जर्व करा है इनिशियली, वो ये कि लोग अपना गामका से अपॉइंटमेंट ले लेते थे और गामका में जाके अपॉइंटमेंट कर देते थे, मतलब मेडिकल टेस्ट करवा लेते थे, और उसी दिन शाम में या नेक्स्ट डे गामका के वेबसाइट में उनका रिपोर्ट आ जाता था। वो फिट वाला जो रिपोर्ट है उसे प्रिंट करके वो वीएफएस में जिस दिन उनका अपॉइंटमेंट है वहाँ वो चले जाते थे अपॉइंटमेंट लेके, और वो जो फिट वाला रिपोर्ट है वो दिखा के अपना मूफा नंबर वहाँ से ले लेते थे और मूफा नंबर को मेडिकल सेंटर में जाके सबमिट कर देते थे, फिजिकली या वर्चुअली कॉल करके बता देते थे, तो उनका Medical report उस मूफा नंबर में अपडेट हो जाता था। ओके, तो ये एक तरीका था। और दूसरा तरीका ये भी था कि लोग गामका का अपॉइंटमेंट ले लेते थे। अपॉइंटमेंट कैसे लेना है, कैसे प्रिंट करना है, इसके बारे में मैंने एक वीडियो पब्लिश करा है, लेकिन समय नहीं मिला पब्लिश आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, तो आने वाले वीडियोस में आपको ये मिल जाएंगे।
उसका दूसरा एक और तरीका है कि GAMCA का आप अपॉइंटमेंट ले लीजिए और अपॉइंटमेंट स्लिप प्रिंट करके आप वीएफएस के ऑफिस में अपॉइंटमेंट लेके चले जाइए। वो स्लिप पे भी वो मुफा नंबर दे देते हैं। मुफा नंबर लीजिए, जाइए मेडिकल सेंटर में, वहाँ पे आप अपना मेडिकल करवाइए, ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। अगर कोई ये बोलता है कि नहीं भाई ओरिजिनल Medical report ही चाहिएगा वीएफएस में, तो ओरिजिनल रिपोर्ट तो आपको देंगे नहीं मेडिकल वाले, क्योंकि मुफा नंबर नहीं है, है ना। और वीएफएस वाले आपको मुफा नंबर देंगे नहीं जब तक आपके पास में Medical report ना हो या फिर अपॉइंटमेंट का स्लिप ना हो। तो इन शॉर्ट इसका कंक्लूजन ये है कि आप अगर फैमिली रेसिडेंट वीज़ा होल्डर हैं तो आप ये सीक्वेंस को आंख बंद करके फॉलो कीजिए। नंबर वन, GAMCA का आप अपॉइंटमेंट लीजिए, मेडिकल करवाइए, वहाँ पे जो फिट वाला रिपोर्ट आता है उसको प्रिंट कीजिए और जिस दिन का आपका अपॉइंटमेंट है वीएफएस में वहाँ पे जाइए, उसको सबमिट कीजिए। वहाँ पे आपको एक मुफा नंबर मिलेगा, ई प्लस नाइन डिजिट का एक नंबर होगा, उसको आप जाके मेडिकल सेंटर में सबमिट कर दीजिए और फिर आपका Medical report अपडेट हो जाएगा। कई बार ऐसे हो सकता है कि आपको वीएफएस वाले बोलेंगे कि भाई आपको मैं मुफा नंबर दे रहा हूँ लेकिन आपको ओरिजिनल Medical report ला के देना पड़ेगा। तो उस केस में आप मेडिकल सेंटर में जब मुफा नंबर देंगे तो Medical report लीजिए और उनको सबमिट कर दीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, है ना। इतना सही बात है, लेकिन सब लोग अपने अपने हिसाब से प्रेजेंट करते हैं। जो पॉसिबल ऑप्शंस थे वो यही हैं, ठीक है। तो ये तीन अपडेट्स थे वीएफएस के बारे में। बाकी वीएफएस तो एक ऐसा सब्जेक्ट हो गया है कि हर वीएफएस वाले अपने तरीके से काम कर रहे हैं। जो कॉमन सा अपडेट है जो मैं कंफर्म बता पाता हूँ वही आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। बाकी अपॉइंटमेंट से रिलेटेड मुझे नहीं लगता अभी कोई चैलेंजेस है, लेकिन तभी भी अगर आप लोग अपॉइंटमेंट करवाना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं मेरे पास टाइम का थोड़ा सा वो रहता है, तो मैं बाकी जो लोग करवाते हैं कम से कम फीस में मैं उनसे आपको करवा के दे सकता हूँ। एक बार चेक कर लीजिए सारे लोगों से कितना फ़ीस लेता है वो। मैंने सुना है जो एजेंसी वाले या फिर जो इंडिविजुअल्स हैं बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं। नॉर्मल सा काम है ये, समय लगता है थोड़ा सा, लेकिन अगर आपको लगता है कि वो ज़्यादा ले रहे हैं, कम में आपको करवाना है, तो आपको कितना में करवाना है वो बताइए, मैं पूछ के आपको करवा दूंगा। तो ये सारे थे वीएफएस से रिलेटेड। अब आने वाले वीडियोस में और भी कुछ अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। बाकी जो Saudi labor law वाले लोग मुझे आ, सवाल पूछते हैं, मैंने ये जो सब्जेक्ट है Saudi Saudi labor law वाला उसको क्लोज़ कर दिया है, क्योंकि बहुत सारे लीगल कॉन्सिक्वेंसेस थे जो मुझे फेस करने पड़ा करना पड़ा, जिसको मैं नहीं चाहता हूँ कि रीओपन करूँ। क्योंकि जब भी मैं किसी को बताता हूँ, लिख के बताता हूँ, टाइप करके बताता हूँ, तो मैं लीगली एक्सपोज होता हूँ उस चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए। ओके, तो वो इतना एडवाइजेबल नहीं है मेरे लिए भी, क्योंकि मैं भी सऊदी में रहता हूँ। तो वो सब्जेक्ट के अगर आपके क्वेरी थे और मैंने आंसर नहीं करे हैं तो मुझे माफ़ कीजिएगा। आपसे मैं उस सब्जेक्ट पे आ, कम ही टॉपिक कवर करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.